जय हिंद विद्यार्थियों, आज worldgeography का एक लेक्चर आपके लिए WORLD POPULATION पर आधारित है। वास्तव में आज हम पूरे दुनिया की पॉपुलेशन के बारे में स्टडी करने जा रहे हैं। विद्यार्थियों, जैसा कि आपको पता है कि मानव सभ्यता का विकास तो काफ़ी साल पहले ही हुआ है। इसमें भी मानव सभ्यता को मुख्य रूप से माना जाता है होमोसेपियन काल से। होमोसेपियन काल यानी वाइज मैन, चतुर मानव, ऐसा मानव जिसे वास्तव में अग्नि का ज्ञान था, ऐसा मानव जिसने कुछ हथियार भी अपनी सेफ्टी के लिए बना लिए थे, पत्थर के ही सही। इसी मानव ने मानव विकास का क्रम यहीं से चालू होता है और यहीं से मानव ने अपने विकास की यात्रा को जारी रखा जो आज तक विद्यमान है। ये वाइसमैन यानी होमोसेपियन लगभग 14 लाख साल से 25 लाख साल के बीच की स्थिति है, इस बीच में कहीं प्रकट हुआ और उसके बाद से निरंतर उसकी यात्रा चलती आई। यूँ तो और पहले जाएँ तो गोरिल्ला, चिंपांजी, ये सब भी मानव के ही एक रूप कहे जाते रहे हैं, लेकिन होमोसेपियन से ही हम मानते हैं कि वर्तमान मानव वहीं से आया। इस मानव की यात्रा के दौरान चूँकि अर्थ तो पहले भी इतनी बड़ी थी जितनी आज है, लेकिन मानव की संख्या बहुत कम हुआ करती थी। इसका अंदाजा आप ऐसे लगा सकते हो कि 1800 ईस्वी तक WORLD POPULATION केवल 100 करोड़ थी, केवल 100 करोड़ 1800 ईस्वी तक। और 1800 से लेके आज 2024, लगभग सवा दो सौ साल में WORLD POPULATION 8 गुना बढ़कर 800 करोड़ हो गई। 100 करोड़ से 800 करोड़ होने में हमको केवल सवा दो सौ साल लगे, तो वहीं 100 करोड़ होने में हमको लाखों साल लग गए। आखिर ऐसा क्या हुआ? विद्यार्थियों, आप लोगों ने इतिहास पढ़ा है, वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ी है, विशेष रूप से मेडाइवल हिस्ट्री, जिसमें युद्ध ही युद्ध होते थे। लोगों का जीवन काल ही बहुत छोटा था, जवानी में ही ज्यादातर लोग मारे जाते थे। दूसरी बात, बीमारियाँ बहुत थीं, अनाज की कमी थी, अकाल पड़ा करते थे, लोग भूख और बीमारियों से मर जाया करते थे। तो सही मायने में पहले हेल्थ इशू तो थे ही, साथ ही जो परिस्थितियाँ थीं वर्ल्ड की वो ऐसी नहीं थी कि इंसान लंबी आयु जी सके। हालाँकि अगर हम पौराणिक कथाओं में जाएँ तो कहते हैं सतयुग में इंसान की आयु दसों हजार साल की हुआ करती थी, लेकिन अब चूँकि उन सबके प्रमाण हमारे पास ऐसे नहीं है जिसको हम साबित कर सकें, तो इसलिए वर्तमान ह्यूमन की ही हम बात करेंगे। तो विद्यार्थी, हम ह्यूमन यात्रा को यहीं शुरू करते हैं कि 1800 ईस्वी में हम 100 करोड़ थे और उसके बाद आज सवा दो सौ साल में हम 800 करोड़ हो गए। इतनी बड़ी यात्रा, इसमें जब हम आगे बढ़ते गए और WORLD POPULATION आज इस स्तर पर पहुंच गई है कि पूरा विश्व इस बात की चिंता करने लगा है कि अगर इसी गति से WORLD POPULATION बढ़ती रही तो आगे इस पृथ्वी पर लोगों को खिलाने के लिए अनाज नहीं होगा। हम कहां से लाएंगे वो सारे रिसोर्सेज जो मानव का भरण पोषण कर सकें। इसलिए WORLD POPULATION पर कंट्रोल करने के लिए लगातार चिंताएं उभरने लगी और ये चिंताएं जायज थी। आखिर क्यों इनकी जरूरत पड़ी? विद्यार्थियों, उन्नीस सौ सतासी में, 1987, 11 जुलाई 1987, WORLD POPULATION बढ़कर 500 करोड़ हुई, 5 अरब, 5 बिलियन का आंकड़ा हमने पार किया। उसी दिन को किस रूप में मनाया गया? WORLD POPULATION डे के रूप में, अंतर्राष्ट्रीय विश्व जनसंख्या दिवस। जब विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को हम लोग मनाते हैं सभी, उसका कारण वही है कि हमने उस दिन 5 मिलियन का एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा एक जनसंख्या का जो एक बड़ा फिगर है वो हमने क्रॉस कर लिया था। तो इसी के साथ ही जब विश्व की जनसंख्या की बात आती है विद्यार्थियों, एक यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली के अंतर्गत कार्य करने वाली उसकी एक सहयोगी संस्था है जिसका नाम है United Nations Fund for Public Population Activity. ये वो संस्था है जिसका गठन 1969 में किया गया था। 1967 में गठन हो गया था और 69 में इसने कार्य करना शुरू कर दिया था। तो यही वो संस्था है जो पॉपुलेशन से संबंधित, WORLD POPULATION से संबंधित डिफरेंट टाइप्स ऑफ फिगर्स को जारी करती है, आंकड़े जारी करती है। इसलिए इस संस्था को आप याद रखेंगे। हालांकि इसका नाम आगे बदलकर यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड कर दिया गया। अब इसका नया नाम है यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड, विश्व यूनाइटेड संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के रूप में इसे जाना जाता है। ये इसका शॉर्ट नेम हो गया, लेकिन पूरा नाम इसका यही है, United Nations Fund for Population Activity. यही वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसने 1969 से WORLD POPULATION पर आंकड़े जारी करना शुरू किए और इसी की रिपोर्ट के आधार पर आज मैं आपको पूरे वर्ल्ड की जनसंख्या के बारे में बताने जा रहा हूं। विद्यार्थियों, पूरे विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या एशिया की है। आज अगर हम पूरे एशिया की बात करें तो एशिया की जनसंख्या, विद्यार्थियों, पूरे मैं समग्र एशिया की बात कर रहा हूं, एशिया की जनसंख्या पूरे विश्व की जनसंख्या का 60% है। नियर अबाउट इसको मैं कहूं नियर अबाउट 480 करोड़ 480 करोड़ पॉपुलेशन आज की तारीख में अकेले एशिया की है। और एशिया में भी सबसे ज्यादा जनसंख्या अगर हम बात करें तो आइए हम उस पर बाद में चर्चा करते हैं, पहले हम सारे कॉन्टिनेंट्स की जनसंख्या को एक बार जान लेते हैं। पूरे विश्व की जनसंख्या लगभग 800 करोड़, 800 करोड़ में से 480 करोड़ अकेले एशिया की है। दूसरे नंबर पर अफ्रीका आता है, लगभग 150 करोड़, लगभग 150 करोड़ जनसंख्या अफ्रीका की है। विद्यार्थियों लगभग ही याद रखना आप, क्योंकि एग्जैक्ट फिगर तो अक्सर बदलते रहते हैं, तो इसलिए एग्जैक्ट में याद रखने में दिक्कत जाती है, तो आप लगभग याद रखें। 480 करोड़ एशिया, 150 करोड़ अफ्रीका, इसका आधा कर दीजिए 75 करोड़, 75 करोड़ यूरोप। और अब 15-15 कम कीजिए, 15 कम कीजिए तो कितना आएगा, नियर अबाउट 60 करोड़। ये पॉपुलेशन है नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट की। और इसमें और 15 कम कर दीजिए तो पॉपुलेशन आ जाती है टोटल ये 45 करोड़। ये 45 करोड़ पॉपुलेशन ये है साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट की। ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट की बात कर रहे हैं, अकेले ऑस्ट्रेलिया देश की नहीं, ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट जिसके अंतर्गत आसपास के जो भी ओशिनियाई कंट्रीज हैं वो सारी आएंगी, पॉलिनेशिया, ओशिनिया, जो कंट्रीज इसके अंतर्गत आती हैं उन सबको मिलाकर कुल पॉपुलेशन इसकी है, टोटल पॉपुलेशन है 4.6 करोड़। ये विद्यार्थियों पूरा फिगर है पूरे वर्ल्ड का। और रही बात अंटार्कटिका, तो वो निर्जन महाद्वीप है, उस पर कोई जनसंख्या निवास नहीं करती, केवल अनुसंधान के लिए लगातार शिप, अनुसंधान शिप जाते हैं वहां अनुसंधान करने के लिए, और जितने भी देशों के वहां तंबू इत्यादि लगे हुए हैं उनके अपने अपने वहां अनुसंधान हाउसेज हैं और रिसर्च हाउसेज, उन्हीं में कुछ वैज्ञानिक रह के वापस आ जाते हैं, इसलिए वहां की जनसंख्या को हम काउंट नहीं करते हैं। तो ये पूरा फिगर है पूरे वर्ल्ड वाइड। तो इस पूरे फिगर को आप जोड़ लेंगे तो आपको लगभग एक फिगर मिल जाएगा मोटा मोटी तौर पर अप्रोक्स कि लगभग 800 करोड़ जनसंख्या इस समय पूरे विश्व की है। अब यदि हम इंडिया की जनसंख्या की बात, एशिया की जनसंख्या की बात करें तो most populous country of Asia आज की तारीख में इंडिया है। ये फिगर इंडिया का यही फिगर अभी जस्ट इंडिया ने पिछले ही वर्ष इसको क्रॉस किया है चाइना की जनसंख्या को, और आज इंडिया की जो जनसंख्या है वो लगभग 145, 145 पॉपुलेशन ऑफ इंडिया लगभग 145 करोड़ इतनी हो चुकी है विद्यार्थियों। ये पॉपुलेशन ऑफ इंडिया है। अगर पॉपुलेशन ऑफ चाइना हम बात करें तो ये भी लगभग 144 करोड़ के आसपास है। इस तरह से ये दो पॉपुलस कंट्री हैं एशिया की। इसके बाद अगर तीसरे नंबर पे बात करें हम कि तीसरा सबसे बड़ा देश, तो वो अमेरिका है। अमेरिका की जनसंख्या अभी वर्तमान में लगभग 34 करोड़ है। चौथे नंबर पे इंडोनेशिया आता है। ये पूरा इंडोनेशिया है विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं। इंडोनेशिया की पॉपुलेशन इस समय है लगभग 28 करोड़। ये इंडोनेशिया आपका हो गया चौथे नंबर पर, चौथा सबसे बड़ा देश। ग्रीन कलर अच्छे से दिख रहा है कि येलो करें? तो विद्यार्थियों, जैसा हम बात कर रहे थे कि पूरे वर्ल्ड की जनसंख्या को अगर हमने कॉन्टिनेंट वाइज अगर एनालिसिस किया तो ये पाया कि 800 करोड़ में से हर कॉन्टिनेंट की जनसंख्या आपके सामने लिखी हुई है। आप देखेंगे रेड कलर से कॉन्टिनेंट की जनसंख्या को मैंने डिनोट किया है। पूरे विश्व की 60% पॉपुलेशन एशिया की है, लगभग 480 करोड़। 800 करोड़ में से 480 करोड़ पॉपुलेशन आज की तारीख में एशिया की है। एशिया में भी अगर मोस्ट पॉपुलस कंट्री की बात करें तो इंडिया मोस्ट पॉपुलस कंट्री है, 145 करोड़, देन चाइना 144 करोड़। अभी रिसेंटली इंडिया ने चाइना को पॉपुलेशन में बीट किया है। ये पॉपुलेशन के आंकड़े United Nations Fund for Population Activity नामक यूनाइटेड नेशंस की एक संस्था है, जो जनरल असेंबली है यूनाइटेड नेशंस की, उसकी सब्सिडरी के रूप में काम करती है ये संस्था। यही पॉपुलेशन के फिगर्स जारी करती है, इसलिए इसको हमें याद रखना है। अभी वर्तमान में इसका नाम चेंज हो गया है और United Nations Fund, United Nations Population Fund इसका नाम हो गया है, यानी संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष इसे कहा जाता है। इसी के द्वारा पॉपुलेशन के आंकड़े अब निरंतर जारी किए जाते हैं। दूसरा मोस्ट पॉपुलेशन पॉपुले, पॉपुलस अगर कॉन्टिनेंट कोई है तो वो है अफ्रीका। अफ्रीका की कुल पॉपुलेशन 150 करोड़ है, जिसमें से सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला देश नाइजीरिया है, जिसकी जनसंख्या 23 करोड़ के आसपास है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें तो यूरोप मोस्ट पॉपुलस, तीसरा मोस्ट पॉपुलस कॉन्टिनेंट है, लगभग पॉपुलेशन है 75 करोड़, जिसमें से सर्वाधिक यूरोप का सर्वाधिक पॉपुलेशन वाला अगर देश आपसे पूछा जाए तो विद्यार्थियों इसका जवाब है रशिया, ना कि जर्मनी। रशिया क्योंकि उसका बहुत बड़ा पार्ट यूरोप में है और उसी बड़े पार्ट में जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा है। इसीलिए यूरोप की कुल जनसंख्या जो सॉरी रशिया की कुल जनसंख्या चौदह दशमलव पाँच करोड़ है, जो यूरोप का सबसे बड़ा देश आज की तारीख में अगर परीक्षा में प्रश्न आता है कि यूरोप का मोस्ट पॉपुलस कंट्री कौन सी है तो आप रशिया ही बोलेंगे। हाँ, अदर देन रशिया अगर बात करें तो जर्मनी आठ करोड़ के साथ दूसरे नंबर पर है। तीसरा, तीन मोस्ट पॉपुलस कॉन्टिनेंट हो गए। चौथा मोस्ट पॉपुलस कॉन्टिनेंट है नॉर्थ अमेरिका, जिसकी कुल पॉपुलेशन 60 करोड़ है। और मोस्ट पॉपुलेशन कंट्री की अगर हम बात करें तो वो है अमेरिका, लगभग 14 करोड़। विद्यार्थियों, इसी का दूसरा देश है मैक्सिको, जिसकी पॉपुलेशन है, मैक्सिको की पॉपुलेशन आज लगभग 13 करोड़ के आसपास है। यदि हम पूरी दुनिया में चौथा सबसे बड़ा देश देखें पॉपुलेशन के हिसाब से, नंबर वन हो गया India, second number China, third number US और फोर्थ नंबर पे आता है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की पॉपुलेशन 28 करोड़ है। इंडोनेशिया से जस्ट पीछे अगर कोई देश है पॉपुलेशन के मामले में तो वो है पाकिस्तान। पाकिस्तान की पॉपुलेशन लगभग 24 करोड़ है। ये पांचवें नंबर पर आया। पांचवें के बाद अगर छठवां नंबर कोई है तो वो नाइजीरिया। छठवें नंबर पर 23 करोड़ जनसंख्या के साथ नाइजीरिया छठवें नंबर पर विद्यमान है। और सातवें नंबर पर ब्राजील, जो कि साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट का मोस्ट पॉपुलस कंट्री है, ब्राजील की जनसंख्या लगभग 22 करोड़ है। पूरे साउथ अमेरिका की जनसंख्या 45 करोड़ के आसपास है। तो ये हो गया अगला विद्यार्थियों। और इसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें मोस्ट पॉपुलस कंट्री, तो इसके बाद अगला नाम आता है बांग्लादेश का। बांग्लादेश की जनसंख्या लगभग 17 करोड़ है। विद्यार्थियों, ये बहुत छोटा सा देश, ये बांग्लादेश आप देख रहे हैं, इसकी जनसंख्या लगभग 17 करोड़ है। यहीं पर अन्य देशों के बारे में बात करें तो जापान, जापान की जनसंख्या साढ़े बारह करोड़ है। ये जापान साढ़े बारह करोड़ जनसंख्या के साथ ये भी बहुत पॉपुलस कंट्री है। तो पूरे फिगर में अब लास्ट में कॉन्टिनेंट बचता है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया और उसके आसपास के जो देश हैं, जो कंप्लीट ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट में आते हैं, उनकी कुल जनसंख्या 4.6 करोड़ है, जिसमें से अकेला ऑस्ट्रेलिया 2.5 करोड़ के साथ सबसे बड़ा देश है।
ऑस्ट्रेलिया की जितनी जनसंख्या है उतनी जनसंख्या हिंदुस्तान की ट्रेनों में रोजाना सफर करती है। हिंदुस्तान से कोई कंपैरिजन ही नहीं है, क्योंकि हिंदुस्तान इतना ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है। अब विद्यार्थियों, एक यहीं पर एक प्रश्न उठता है, आखिर क्या कारण है कि एशिया की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का 60% है, और उसमें भी अगर इंडिया और चाइना केवल दो देशों को शामिल कर लिया जाए, केवल दो देश, और यहीं पर अगर हम थोड़ी देर के लिए इंडिया 1947 से पहले के इंडिया की बात करें, जिसमें पाकिस्तान और बांग्लादेश भी शामिल था, तो विद्यार्थियों आप देखेंगे कि लगभग एक करोड़ जनसंख्या हो जाती है इंडिया की अगर बांग्लादेश और पाकिस्तान को शामिल कर लें, और 144 करोड़ चाइना की है। तो कुल मिला के इसी भाग में पूरे विश्व की कितनी जनसंख्या है विद्यार्थियों? 330 करोड़ जनसंख्या अकेले इसी भाग में है। 330 करोड़ जो कि पूरे 800 करोड़ का अगर हम देखें तो लगभग 40 परसेंट के आसपास होता है। 40 41 परसेंट जनसंख्या अकेले इसी भाग में, इतने ही भाग में। आखिर क्यों? इसके पीछे सिर्फ एक रीजन है, वो ये कि इसका मैक्सिमम पार्ट सब ट्रॉपिकल रीजन में आता है। विद्यार्थियों, फर्टिलिटी रेट अच्छा होने के लिए गर्म देश का होना जरूरी है, और देश का गर्म भी कौन सा पार्ट? सब ट्रॉपिकल। यूं तो अफ्रीका भी गर्म देश है, इसका मैक्सिमम पार्ट ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल में ही आता है, लेकिन ये बात सही है, इसीलिए यहाँ फर्टिलिटी रेट आज भी सबसे ज्यादा है, क्योंकि यहाँ अनुकूल एनवायरनमेंट नहीं है। हम जानते हैं इक्वेटर के आसपास दशाएं अनुकूल नहीं होती जीवन जीने के लिए। जीवन जीने की सबसे अच्छी दशाएं सब ट्रॉपिकल रीजन में ही होती हैं। दूसरी बात, फर्टिलिटी भी कम है जमीन की। इधर इस भाग में जहां चाइना में हवांगो नदी, भारत में गंगा यमुना का मैदान, वहीं पाकिस्तान में सिंधु नदी और बांग्लादेश में अगर हम बात करें तो यहाँ पर ब्रह्मपुत्र, गंगा, बराक, ये वो नदियां हैं जिन्होंने इस पूरे भाग में बहुत बड़े अलुवियल सोइल का निर्माण किया। Alluvial soil most fertile land है और इसीलिए यहाँ अनाज का उत्पादन भी विश्व में सबसे ज्यादा होता है। यही कारण है, इसके साथ साथ यहाँ ड्रिंकिंग वाटर भी पर्याप्त है। ये सब दशाओं के कारण ही इस भाग की जनसंख्या मैक्सिमम है। ये हो सकता है आपको UPSC, MPPSC में सवाल आ जाए कि क्या कारण है इस भाग की जनसंख्या इतनी अधिक हुई तब से लेके आज तक, तो ऐसा क्यों हुआ, तो ये सारे इसके रीजन हैं। तो ये पूरी जनसंख्या का हमने एक विद्यार्थियों एक आंकड़ा लिया। अब इस जनसंख्या के साथ साथ आपको जो सबसे महत्वपूर्ण बातें जो याद रखनी है जनसंख्या की, वो ये कि किसी भी देश की जनसंख्या, पहले पूरी हम वर्ल्ड की जनसंख्या की लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात करें, यानी जीवन प्रत्याशा।
पूरे विश्व में जीवन प्रत्याशा इस बात पर निर्भर करती है कि उस स्थान पर रहने की दशाएं कैसी हैं, वहाँ हेल्थ इश्यूज कैसे हैं, वहाँ महामारियाँ फैलती हैं अथवा नहीं फैलती, और फैलती हैं तो उन पर ओवरकम कितनी आसानी से कर लिया जाता है, यानी हेल्थ सर्विसेज बहुत अच्छी हैं। जहाँ हेल्थ सर्विसेज बहुत अच्छी होंगी, रहने की अनुकूल दशाएं होंगी, फेवरेबल एटमॉस्फेरिक कंडीशंस होंगी, तो निश्चित रूप से वहाँ पर जो सर्वाइवल है वो अच्छा खासा होगा, यानी एवरेज एज बहुत ज़्यादा होगी, लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज़्यादा होगी। पूरे वर्ल्ड की लाइफ एक्सपेक्टेंसी इस समय बहत्तर साल है, सेवेंटी टू ईयर्स है एवरेज पूरे वर्ल्ड की। और वहीं अगर सबसे कम लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात करें तो अफ्रीकन कंट्रीज, लाइफ एक्सपेक्टेंसी के मामले में सबसे कम लाइफ एक्सपेक्टेंसी अफ्रीकन कंट्रीज की है, लगभग बावन से पचपन साल, ये सबसे कम है। और सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें लाइफ एक्सपेक्टेंसी की, तो सबसे ज़्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी कहाँ देखने को मिलेगी? यूरोपियन कंट्रीज में, अथवा जापान, जापान की, अथवा चाइना की। ये वो कंट्री हैं, चाइना, कोरिया, जापान और इधर यूरोप, इनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी लगभग अस्सी से पिचासी साल। अगर हम यूरोप के एक छोटे से देश मोनाको की बात करें तो वहाँ लाइफ एक्सपेक्टेंसी काफ़ी अधिक है। यही इसमें आपका आ जाता है लातविया। अगर हम देखें तो लातविया की लाइफ एक्सपेक्टेंसी अच्छी खासी है, मोनाको की अच्छी है, लगभग पचासी सतासी तक इनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी जाती है। यही कारण है कि इन देशों में बुजुर्गों की संख्या ज़्यादा है, और जहाँ लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम होती है वहाँ जवानों की संख्या ज़्यादा होती है, बुजुर्गों की संख्या कम होती है। तो भारत की लाइफ एक्सपेक्टेंसी आज की तारीख में लगभग सत्तर से तिहत्तर साल हो चुकी है, पुरुषों की सत्तर, महिलाओं की तिहत्तर। विद्यार्थियों, पूरे विश्व में लाइफ एक्सपेक्टेंसी के मामले में महिलाओं की लाइफ एक्सपेक्टेंसी हमेशा ज़्यादा होती है, क्योंकि उनकी सर्वाइवल दशाएं उनकी ज़्यादा अच्छी होती हैं, या दूसरे शब्दों में कहें उनकी इम्यूनिटी पावर अच्छा होता है। पुरुषों की इम्यूनिटी पावर कम होती है, इसलिए महिलाएं ज़्यादा सर्वाइव करती हैं किसी भी देश में। अगर हम पूरे विश्व में हम बात करें कि लिंगानुपात यानी सेक्स रेशियो कैसा है, तो सेक्स रेशियो में पूरे वर्ल्ड में महिलाओं की दशा फेवरेबल है। पूरे यूनाइटेड नेशंस के एक सौ तिरानवे देशों में से, एक सौ तिरानवे देशों में से 193 टोटल कंट्रीज हैं यूनाइटेड नेशंस की। विद्यार्थियों, टोटल 193 कंट्री हैं, इतनी कंट्री हैं यूनाइटेड नेशंस की।
इतनी कंट्रीज में से 139 ये फिगर फेवरेबल है फीमेल के लिए और रेस्ट ऑफ 54 ये फिगर फेवरेबल है मेल के लिए। इट मीन्स एक सौ तिरानवे देशों में से एक सौ उनतालीस देश ऐसे हैं जहां महिलाओं की संख्या पुरुषों से ज़्यादा है, यानी हर एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या ज़्यादा है। ये ऐसे देशों की संख्या 139 है और ऐसे देश 54 हैं जहां महिलाओं की संख्या पुरुषों से कम है। अगर यहाँ पुरुषों से कम है, इसका मतलब महिलाओं के अनुकूल क्या एनवायरनमेंट नहीं है? विद्यार्थियों, एनवायरनमेंट हर जगह का महिलाओं के अनुकूल है, लेकिन अगर कहीं नहीं है ऐसा तो उसका कारण यह है वहाँ महिलाओं पर ध्यान नहीं दिया गया या महिलाओं को जीने के लिए उतने अनुकूल माहौल पैदा नहीं किए गए, इसलिए वहाँ जनसंख्या कम है। खासतौर से मिडिल ईस्ट के देश जिनमें कतर, यूएई, सऊदी अरेबिया, बहरीन, ऐसे ये सारे वो देश हैं जहां पर जनसंख्या महिलाओं की बहुत कम है। आप ऐसे समझ सकते हो कि कतर में ले लीजिए आप, 260 पुरुषों पर केवल 100 महिलाएं हैं, यानी 1000 में से लगभग 350 का फिगर आता है। 1000 पुरुषों में महिलाओं की संख्या 370 के आसपास है कतर में। इतनी कम जनसंख्या मिडिल ईस्ट के देशों में, ज्यादातर यही वो देश हैं जहां जनसंख्या महिलाओं की कम है, अन्यथा अधिकांश देशों में तो महिलाओं की जनसंख्या ज्यादा है ही। तो कतर, यूएई ये और सऊदी अरेबिया ये वो देश हैं जहां महिलाओं की जनसंख्या काफी कम है पुरुषों की तुलना में। लेकिन अगर हम फेवरेबल कंडीशंस देखें महिलाओं की, तो सबसे ज्यादा महिलाओं की जनसंख्या लिंगानुपात अगर कहीं है तो वो लातविया में है। लातविया में यही अनुपात कितना है विद्यार्थियों? लातविया में 1000 महिलाओं पर पुरुषों की संख्या 850 है। इसके बाद विद्यार्थियों अब हम चर्चा करते हैं टीएफआर यानी टोटल फर्टिलिटी रेट। क्या होता है टीएफआर? विद्यार्थियों एक शब्द प्रयोग किया जाता है टीएफआर, मीन्स होता है टोटल फर्टिलिटी रेट, कुल प्रजनन दर। एक महिला द्वारा अपने जीवन काल में जितने बच्चों को जन्म दिया जाता है। यहाँ इंपॉर्टेंट क्या है कि जीवन काल कब से कब तक, तो वो है 15 साल की आयु से लेकर 49 इयर्स के बीच में। ये इस बीच में एक महिला द्वारा जितने बच्चों को जन्म दिया जाता है, जीवित बच्चों को, तो जितने महिला द्वारा दिए गए जीवित जन्मों की संख्या जो 15 साल से उनचास साल के बीच में होती है, ये किसी एक महिला की फर्टिलिटी कहलाती है। ये फर्टिलिटी रेट निकाला जाता है किसी भी स्थान पर जितनी महिलाएं हैं उनके द्वारा जितने बच्चों को जन्म दिया गया, फिर उसका एवरेज निकाल लिया जाता है, तो वो एवरेज फर्टिलिटी रेट कहलाता है। इसी को कहते हैं टीएफआर। तो टीएफआर जितना ज्यादा होगा ग्रोथ रेट उतनी अधिक होगी। विद्यार्थियों, अगर हम बात करें पूरे विश्व में, पूरे विश्व की इस समय टीएफआर दर कितनी है? पूरे विश्व की टीएफआर दर है two point three, two point three बच्चे प्रति महिला, यानी एक महिला द्वारा इस समय औसतन 2.3 बच्चों को जन्म दिया जा रहा है। यही टीएफआर सबसे ज्यादा किसकी पूरे विश्व में? तो नाइजर देश जो नाइजीरिया के ऊपर है, ये, ये नाइजीरिया के ऊपर ये नाइजर देश, इसकी टीएफआर है 6.7 बच्चे प्रति महिला। ये प्रजनन दर है नाइजर में एक महिला की। अगर इस गति से बच्चे पैदा होंगे तो संख्या कहाँ पहुंचेगी? लेकिन विद्यार्थियों, यहाँ ये बात जानना बहुत जरूरी है कि बच्चों की जन्म दर ज्यादा है तो फिर मृत्यु दर, मृत्यु दर भी ज्यादा है, और मृत्यु दर ज्यादा होने के साथ साथ लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत कम है। पूरे विश्व की लाइफ एक्सपेक्टेंसी लगभग 72 साल है, यानी औसतन एक व्यक्ति 72 साल का जीवन जीता है। ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी है। कोई ज्यादा भी जीता है तो कोई कम भी जीता है, एवरेज 72 साल है। अगर यही सबसे कम लाइफ एक्सपेक्टेंसी यानी जीवन प्रत्याशा की बात करें तो अफ्रीका सबसे नीचे आता है। वहां लाइफ एक्सपेक्टेंसी 52 से 55 साल के बीच में है, यानी सबसे कम जीवन प्रत्याशा अफ्रीकन कंट्रीज में है। इसीलिए वहां ग्रोथ रेट ज्यादा होते हुए भी जनसंख्या बहुत अधिक नहीं। लेकिन आने वाले समय में जैसा कि हम जानते हैं कि स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार हो रहा है, अगर स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार होगा और प्रजनन दर इसी गति से बढ़ती रही तो बहुत ज्यादा हो जाएगी। विद्यार्थियों, अभी तक का इतिहास गवाह है कि लोगों को अगर स्वास्थ्य सुविधाएं मिली हैं तो उनमें चेतना भी आई है। जैसे जैसे स्वास्थ्य सुविधाएं बढ़ती हैं उनमें चेतना का संचार होता है, फैमिली प्लानिंग को लोग अपनाने शुरू कर देते हैं। इसका उदाहरण हिंदुस्तान है। जब इंडिया, इंडिया आज़ाद हुआ था तो यहाँ भी टीएफआर नाइजर के समान ही हुआ करती थी, यानी लगभग 7 बच्चे प्रति महिला द्वारा यहाँ पैदा होते थे, लेकिन जनसंख्या में इतने पैदा होने के बावजूद मरते भी बहुत थे, शिशु मृत्यु दर भी बहुत ज़्यादा थी। लेकिन जैसे जैसे भारत में स्वास्थ्य सेवाओं का सुधार हुआ वैसे वैसे ये प्रजनन दर कम होती चली गई। अब एक प्रश्न ये उठता है कि, कि किसी भी क्षेत्र में कितनी प्रजनन दर होनी चाहिए ताकि वहां की जनसंख्या को स्टेबल किया जा सके, रोका जा सके। एक होता है स्टेबल करना, मतलब जितने पैदा हो रहा है उतने ही मर रहे हैं।
दूसरे शब्दों में कहें कि कितने बच्चे पूरे देश, पूरे विश्व में प्रजनन दर कितनी होनी चाहिए ताकि जनसंख्या इस समय जो 800 करोड़ है वो यहीं पर रोकी जा सके। तो इसे कहते हैं प्रतिस्थापन दर, रिप्लेसमेंट लेवल। रिप्लेसमेंट लेवल क्या होना चाहिए ताकि जनसंख्या को स्थिर किया जा सके। For stabilization of population what will be replacement level of world. तो पूरे वर्ल्ड की अगर हम बात करें तो रिप्लेसमेंट लेवल है इस समय 2.1। ये बहुत इंपॉर्टेंट है परीक्षा के लिए, इसको कहते हैं रिप्लेसमेंट लेवल। रिप्लेसमेंट लेवल पूरे विश्व का कितना, पूरे विश्व का इस समय प्रजनन दर है 2.3, ये टीएफआर है इस समय, और रिप्लेसमेंट लेवल है 2.1। अगर टीएफआर 2.1 हो जाए तो ये विश्व की जनसंख्या को रिप्लेस कर देगा, अर्थात पूरे विश्व की जनसंख्या कांस्टेंट हो जाएगी, 800 करोड़ पर स्थिर हो जाएगी। तो ये परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि पूरे विश्व की इस समय रिप्लेसमेंट लेवल क्या है, वो है 2.1 टीएफआर के बराबर, यानी एक महिला की औसतन टीएफआर कितनी होनी चाहिए, 2.1, जबकि अभी है कितनी, 2.3, ये पूरे वर्ल्ड की है। तो अभी भी रिप्लेसमेंट लेवल से थोड़ी ज़्यादा है, इसलिए जनसंख्या निरंतर बढ़ रही है। अगर हम इसी की बात करें भारत के संदर्भ में, तो भारत की इस समय जो टीएफआर रेट है वो टोटल प्रजनन दर भारत की इस समय है 1.9, 1.9। तो हम कहेंगे कि वर्ल्ड रिप्लेसमेंट लेवल से तो कम है, तो क्या भारत की जनसंख्या स्थिर हो जाएगी या नेगेटिव रहेगी? नहीं विद्यार्थियों, क्योंकि भारत की जीवन प्रत्याशा अपेक्षाकृत ज़्यादा है। और दूसरी बात, जो देश भारत में अब स्वास्थ्य सुविधाएं बहुत बेहतर हैं, इसीलिए हमारा जो रिप्लेसमेंट लेवल है हिंदुस्तान का वो है 1.6, यानी जब हम 1.6 बच्चे प्रति महिला पैदा करेंगे तो हिंदुस्तान को रिप्लेसमेंट लेवल मिल जाएगा। ये भारत के लिए रिप्लेसमेंट लेवल है, जबकि भारत में इस समय टीएफआर 1.9 है। हमें टीएफआर कितनी चाहिए? टीएफआर चाहिए 1.6। किस लिए? फॉर रिप्लेसमेंट लेवल को प्राप्त करने के लिए।
तो ये बात हमको समझ में आ गई कि अभी हमें पॉइंट थ्री टी एफ आर और गिरानी पड़ेगी, तब जाके हम रिप्लेसमेंट लेवल को प्राप्त करेंगे और तब हमारी जनसंख्या स्थिर होगी। पूरे विश्व जो भारत को अगर चाहिए कि भारत अपनी जनसंख्या को स्थिर कर सके तो हमें रिप्लेसमेंट लेवल को 1.9 से घटाकर 1.6 पर लाना पड़ेगा। पूरे विश्व में सबसे कम रिप्लेसमेंट लेवल इस समय कोरिया का है, साउथ कोरिया का, नियर अबाउट 0.8, बहुत कम है, इसलिए वहाँ की जनसंख्या निगेटिव है, यानी वहाँ जनसंख्या ग्रोथ निगेटिव है। चाइना में इस समय जो ग्रोथ रेट है वो अपेक्षाकृत निगेटिव हो चली है। इसका मतलब चाइना के लिए रिप्लेसमेंट लेवल है 1.3 और चाइना में इस समय टीएफआर है 1.2, इट मीन्स रिप्लेसमेंट लेवल से भी कम, इसीलिए चाइना में जनसंख्या निगेटिव में जा रही है। विद्यार्थियों, धीरे-धीरे करके सभी देशों में रिप्लेसमेंट लेवल कम होता जा रहा है क्योंकि स्वास्थ्य सुविधाएं बढ़ती चली जा रही हैं। तो आगे आने वाले समय में हिंदुस्तान में भी और पूरे वर्ल्ड में भी बहुत जल्दी रिप्लेसमेंट लेवल को प्राप्त कर लिया जाएगा और पूरे विश्व की जनसंख्या स्थिर हो जाएगी। धीरे-धीरे फिर ये माइनस में आना शुरू हो जाएगी। तो इस प्रकार ये परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि टीएफआर से आप क्या समझते हैं, इसकी क्या उपयोगिता है, कैसे ये वर्क करता है टीएफआर, किस तरह से जनसंख्या बढ़ाने में इसका योगदान है। तो जैसा मैंने कहा, आज़ादी के समय हमारी टीएफआर लगभग नाइजर के बराबर पौने सात के आसपास ही थी। आज घटते घटते कितनी रह गई है, 1.9, और रिप्लेसमेंट लेवल के लिए केवल 1.6 तक पहुंचना और बाकी है। इसी तरह से अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा रिप्लेसमेंट लेवल नाइजर का और सबसे कम साउथ कोरिया का है। अब एक बात और आती है, क्रूड बर्थ रेट और क्रूड डेथ रेट, ये कैसे निकाली जाती है? विद्यार्थियों, क्रूड बर्थ रेट का मतलब होता है 1000 जनसंख्या पर एक साल में कितने बच्चे पैदा होते हैं। किसी भी क्षेत्र में 1000 जनसंख्या पर पैदा होने वाले बच्चों की संख्या को हम क्रूड बर्थ रेट कहते हैं। और यही 1000 जनसंख्या पर मरने वाले लोगों की संख्या को हम क्रूड डेथ रेट कहते हैं। तो पूरे वर्ल्ड की जो क्रूड बर्थ रेट है इस समय 16 के आसपास है, 16-17 ये बर्थ रेट है पूरे वर्ल्ड की। और डेथ रेट की बात करें तो वर्ल्ड की डेथ रेट लगभग 8 के आसपास है। भारत के रेफरेंस में बात करें तो क्रूड बर्थ रेट 16 है और डेथ रेट 7 के आसपास है।
तो इससे भी हमें पता चलता है कि एक हज़ार लोगों पर कितने लोग मर रहे हैं और कितने ज़िंदा हैं। विद्यार्थियों, क्रूड बर्थ में बहुत सारे परिवर्तन देखने को मिलते हैं। ये क्रूड बर्थ जीवित जन्मों के आधार पर तय होती है। हाँ, जन्म जीवित रूप में हो गया, फिर भले ही वो दो घंटे बाद, चार घंटे बाद मर जाए, तो फिर उसमें संशोधन हो जाएगा बर्थ रेट में और संशोधन होके नई बर्थ रेट आ जाएगी। इसलिए अशोधित बर्थ रेट, अशोधित जन्म दर कहा जाता है, उसी को क्रूड बर्थ रेट बोला जाता है। तो कभी ये पूछ लिया जाता है कि birth rate, crude birth rate कैसे निकाली जाती है, क्रूड शब्द क्यों प्रयोग किया जाता है? क्योंकि इसमें वो बर्थ भी शामिल होते हैं जिनकी मृत्यु कुछ घंटे बाद भी हो जाती है, इसलिए बाद में शोधित करके बर्थ रेट आती है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि जन्म के आंकड़े पूरे दुनिया में किस तरह से प्रभावित होते हैं और आज जनसंख्या संसाधनों के एक प्रकार से अभाव के कारण ये जनसंख्या बोझ बन गई है पूरी दुनिया के लिए। धीरे-धीरे जागृति फैल रही है, जनसंख्या में सुधार हो रहा है और जनसंख्या में सुधार होगा, जनसंख्या कम हो जाएगी तो स्वाभाविक है प्रकृति द्वारा दिए गए संसाधन पर्याप्त हैं, उनकी कोई कमी नहीं है। और यही संसाधन पूरे देश को ही नहीं, हमारे देश को ही नहीं, पूरे विश्व को खिलाने में और संपन्नता प्रदान करने में पर्याप्त है। तो आशा करते हैं आने वाले समय में हम बहुत जल्दी रिप्लेसमेंट लेवल को प्राप्त कर लेंगे, न सिर्फ इंडिया बल्कि पूरा वर्ल्ड और पूरे विश्व की जनसंख्या स्थिर होने के बाद नेगेटिव फेज में जाने लगेगी। यहाँ विद्यार्थियों में एक चीज़ और बता देता हूँ आपको। कई बार एक प्रश्न पूछा जाता है कि हिंदुस्तान में कार्यशील जनसंख्या कितनी है। तो कार्यशील जनसंख्या का आंकड़ा अगर हम पूरे वर्ल्ड में इस समय चौंसठ साल है, अगर चौंसठ साल को आधार बनाया जाए तो सोलह साल से ले पंद्रह साल से लेकर कार्यशील जनसंख्या चौदह पंद्रह साल से शुरू हो जाती है और वहाँ से लेके चौंसठ साल तक जाती है। तो ऐसी जनसंख्या भारत में इस समय छियासठ परसेंट है। तो छियासठ परसेंट जनसंख्या कार्यशील है, यानी कार्य करने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा है, इसलिए बेरोजगारी भी ज़्यादा है। लेकिन आगे आने वाले समय में जब कार्यशील जनसंख्या, जब जीवन प्रत्याशा बढ़ने लगेगी तो कार्यशील जनसंख्या कम हो जाएगी, क्योंकि बुढ़ों की संख्या, बुजुर्गों की संख्या बढ़ने लगेगी। और जब बुजुर्गों की संख्या ज़्यादा हो जाएगी तो कार्यशील जनसंख्या स्वाभाविक कम होगी, जैसा कि अभी कोरिया, जापान, चाइना यहाँ देखने को मिलता है, वहाँ बुजुर्गों की संख्या ज़्यादा है। अभी एक आंकड़े के अनुसार पूरी दुनिया में केवल 60 परसेंट से ज़्यादा लोगों की संख्या 11 परसेंट है, यानी केवल 11 परसेंट लोग ही 60 साल की उम्र पार कर पाते हैं। 89 परसेंट लोग 60 साल के अंदर गुजर चुके होते हैं। और ये जो 60 साल से ऊपर के लोग हैं, ये कहीं और नहीं, विकसित देशों के ही लोग हैं।
उन्हीं के कारण जीवन प्रत्याशा भी ज़्यादा बनी हुई है। जो 72 ईयर्स है, ये उन्हीं विकसित देशों के कारण है, वरना अविकसित और अल्पविकसित देशों में तो जीवन प्रत्याशा कम है। भारत लगभग वर्ल्ड के आसपास है। पूरे विश्व की जो जीवन प्रत्याशा है भारत की भी लगभग उतनी है, लेकिन पूरे विश्व में औसतन जो स्वास्थ्य सुविधाएं, भारत की स्वास्थ्य सुविधाएं उससे थोड़ी बेहतर हैं, इसीलिए भारत में जनसंख्या ग्रोथ भी पर्याप्त है। तो विद्यार्थियों, मैं आशा करता हूँ आपको ये लेक्चर पसंद आएगा। पूरे WORLD POPULATION पर आधारित इस लेक्चर को आप लोग अच्छे से पढ़ें और भी कुछ आपके दिमाग में अगर प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछिए, हम उसके जवाब देंगे। जय हिंद।